हलो ओरीवन आप सभी को मेरेशान पस्वागेत हैं आज की वीडियो पर हम एजेक्टिव की बार में जानेंगे साथी कितने टैप्स के अजेक्टिव होते हैं उन से रिलेटिव वोक्षिट बहुत इंफरमेटी वीडियो है तो बने इस वीडियो पर वीडियो स्टार करने से पहले में यह कहने चाहती हो अगर चानल पर नहीं आया है तो चानल को जुरू सब्सक्राइब करो ब्ला को प्रेस करें तक ही ऐसी इंफरमेटी वीडियो को मिलती रहे सबसे पहले हम यह जानेंगे कि हम एजेक्टिव किसे कहते हैं एजेक्टिव डिस्क्राइब ऑपर्सन प्लेस अनिमल थिंग को डिस्क्राइब करता है दे एड मिनिंग टू नौन अन प्रोनान की आगे या पीछे एक मिनिंग एड करता है जिसको हम डिस्क्राइब वर्ड भी कहते हैं एजेक्टिव के हैं डिस्क्राइबिंग वर्ड नौन और प्रोनान को डिस्क्राइब करता है जो सम जो है वो एक meaning एड करा कि मुझे कुछ शुगर चाहिए काइन फाइव सम यह जो वर्ड है यह क्या adjective है डिस्क्राइब कर एक meaning एड कर रहे है noun और pronoun के साथ इसे को हम क्या बोलते है अब लोगों समझ आई गया होगा adjective जो होते है वो noun के पहले भी लगते है और noun के बाद में भी लगते है जैसे sunny day के आगे क्या है sunny happy child के आगे क्या है happy brave shoulder के आगे क्या है brave sunny happy brave यह सब क्या है adjective एक describing word एक meaning जो noun and pronoun के साथ add हो रहा है कुछ ऐसे भी adjectives होते है जो noun के बाद add होते है for example the child is happy child बहुत खुश है the shoulder is brave shoulder जो हमारे brave है kinds of adjectives में आ जाता है adjectives कितनी प्रकार के होते है चार प्रकार के होते हैं मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ adjective of quality adjective of quantity adjective of number adjective of demonstrative उपर जगा नहीं हो रहता है इसलिए मैंने नीचे दिखाया है adjective of demonstrative आज मैं पहला वाला discuss करूंगी साथ उसे लेटेर वोक्षिट कराऊंगी और जो बाकी जो तीन है वो next video पर next part में part 2 में मैं आप लोगों साथ discuss करूंगी और वोक्षिट भी करवाऊंगी adjective of quality and adjective of quality tell us about the side, shape, color और particular quality of a noun and pronoun जो noun and pronoun जो word add हो रहे हैं उसके बारे में side, shape, color और particular quality बताते हैं उसे हम क्या करते है adjective of quality for example I had a cold drink yesterday, yesterday मैंने cold drink पिया था, कौनसा drink? cold drink she baked a delicious cake for me, मेरे लिए उसने बहुत ही delicious cake बनाया था, कौनसा cake? delicious cake रागव is a proud man, रागव कैसा man है? proud it is a large box, it is a large box, cold, delicious, proud, sweet, large are the example of adjective of quality अब हम लोग वोक्षिट पर आ जाते हैं, वोक्षिट का सबसे पहला question है underline the adjectives in this sentence, इस sentence में हमें adjective को underline करना है there is a stain on the orange cut, orange cut में stain है कौनसे skirt में? orange cut पे, तो orange को हम circle करेंगे, headline कर देंगे the old man is funny, old man बहुत जादा funny है, कौनसा man? old man तो old को हम circle कर देंगे, Monica's bag is old and ton Monica को जो bag बहुत जादा old पुराना है और turn है, old और turn को हम circle कर देंगे यह describe कर रहा है, hungry child cried loudly भूका बच्चा बहुत तेजी से रो रहा है, कौनसा बच्चा भूका बच्चा हंगरी को हम circle कर देंगे next, the young calf found fresh green grass to eat, young calf को ताजा green grass मिला खाने के लिए कौनसे calf को, young को, तो young को हम circle कर देंगे, को यह describe कर रहा है, adjective है और उसके बाद fresh को और green को हम circle करेंगे fresh बता रहा है कि ताजा green grass मिला है उसे खाने के लिए next हम आ जाते है, write suitable adjectives for this noun यह जो non word दे गया, इसके साथ हमें suitable adjective को add करना, जो उसके लिए suitable हो सबसे पहला है number है mountain, mountain के साथ हम add कर सकते हैं tall mountain, ऊचा mountain उसके बाद है river, river के साथ हम add कर सकते हैं beautiful, beautiful river मतलब बहुत सी सुन्दर river sea के साथ हम add कर सकते है blue, blue sea next है sack sack के साथ हम add कर सकते है wise, wise sag next है toy, toy के साथ हम add कर सकते है colorful मतलब रंगीन toy, colorful toy शार्प नाइफ मतंब नोकिला की जिसकों बولते हैं चाकु उसके बाद है फिल्म के साद मह immortal कर सकते हैं उन्ट्रस्टिंग पर उसके बाद है एड्ट समया रहत रहीं है कि जा बड्रान कर रहते हो सकते हैं प्रिटी भी ङड्ट कर सकते हैं अडोरेबल भी एकसा क्रते हैं तो हम एक्षा तो हम प्रीटी लिख सकते हैं प्रीटी मैं लिख मैं लिखरी हूं प्रीटी वोम मैं प्रीटी वोमन कि क्ली कि उसकी वन मिल businesses उसके बात Nod gleich number three right suitable nN 800 YouTube कि जह नग्तिक दमसाहिए रहां तॉल बीलडिंग इसके बाद नेक्स्ट अकलेवर गिर या बयुआब लिख सकते हैं कोई भी मैं वोमें लिख सकते हैं नेक्स्ट ओर ब्रेव के साथ हमेशा चौलडर को यह एट किजेगा ब्रेव शोल्डर नंबर फुर में आजाते हैं A kind monk Kind के साथ हमेशा monk अच्छा रहेगा Next A thick Thick के साथ wall सही रहेगा A thick wall An old Old के साथ man ठीक रहेगा An old man or woman भी आप लिख सकते हैं A green Green के साथ हमेशा grass सही रहेगा A green grass Next वोक्शिट में आजाते हैं We write a sentence by adding suitable adjective of quality for the underlined nouns यह जो nounस देख रहे हैं जो अंडरलाइन है इसके आगे हमें एजेक्टिव क्वालिटी को एड करना है जैसे बस के आगे एड करना है रोड के आगे एड करना है एजेक्टिव क्वालिटी हमें बताते हैं साइड शेप कलो पार्टिकुलर क्वालिटी बस का आगे हमें एड कर सकते हैं रेड को रोड क सर देश्टी बनानस नमंछ Kayla तेता अनाध्य कर सकते हैं टंद वाइप व्जट उड़ उड़ के हम अग्रेअट को कर सकते हैं दाई पर केलेल कर सकते हैं चानल incubator को एड़कोग सेक्द घौन ओर घॉच्रा वर्च एंगरानाइग अखी का इंट आफिर देशलना चोट प्रिपर यही रहा अच्छा वीडियो आशा करते अपको इस वीडियो से थोरी बहुत भी हल्प मिली होगी वीडियो कैसा लगा मुझे नीचे कमेंड बॉक्स में जरू बताईगा इस वीडियो को जाधा से जहाधा शेर करिये वीडियो अगर पसंद आया तो एक लाइक जरू कर दीजे अगर चैनल पर नए आया तो चैनल को जरू सब्स्वाइब कर लीजे मिलत अगली वीडियो पर तब तक लिए गुडबाई एंड टेक केर